So hey guys welcome to another video. आज की वीडियो हम बात करने वाले Indian coast guard की दो न्यू जो कि अपडेट आ चुकी है, जो कि आपके लिए बहुत बहुत हेल्पफुल है, नाविक Gd and DV and Yantrik batch 2021 के लिए। तो न्यू वैकेंसी के बारे में आपको पूरी डिटेल्स में बताएंगे, ठीक है। और तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, जो कि बिग अपडेट है। और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा और आगे भी शेयर कीजिएगा जिनके पास ये वीडियो नहीं किया हुआ, ठीक है। तो चलिए, तो गाइज़ यहाँ पर जो है कोस्ट गार्ड की आज से जो है अप्लाई होना है और कैसे अप्लाई होना, क्या क्या होगा, तो सारा कुछ डाउट आपका क्लियर कर देंगे वीडियो के अंदर। तो अगर आपने अभी तक जॉब के बारे में नहीं जाना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो जाकर जान लीजिएगा, ठीक है। लिंक आप दे, आपको दे दिया जाएगा। पहले हम शॉर्ट में आपको बता देते हैं। और सबसे पहले हम बता दें आपको कि नाविक Gd Yantrik और डीवी के बैच की जो भर्ती है वो आई हुई है। और इसके साथ साथ जो है पाँच जनवरी 2021 जो कि आज के दिन से ही अप्लाई होना है, और यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। एडवाइजरी नंबर यहाँ पर दो दो हज़ार इक्कीस बैच के लिए है। और जनरल एंड ओबीसी के लिए यही अपडेट के बारे में बताएंगे। जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए जो है दो सौ पचास रुपये लगेंगे और एस टी एस सी के लिए जीरो रुपये लगेंगे, ठीक है। उसके साथ साथ एडमिट कार्ड यहाँ पर बात करते हैं, मार्च में आपका आएगा और फरवरी और मार्च के बीच रहेगा, ठीक है। मिनिमम एज यहाँ पर अट्ठारह साल रखे गए, मैक्सिमम एज बाईस साल। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर एज जो है यहाँ पर दिया गया, जो कि अठारह से बाईस के अंदर जो भी आते हैं सारे बच्चे अप्लाई करेंगे, ठीक है। एज लिमिट यहाँ पर देख सकते हैं, नाविक Gd के लिए अलग एज लिमिट है और नाविक एज लिमिट डीवी के लिए वो भी अलग है, ठीक है। बस फ़र्क यहाँ पर है एक तारीख, यानी कि एक दिन का फ़र्क है यहाँ पर, एक दो दिन का या फिर एक मंथ का बोल सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर टोटल पोस्ट की बात, बात कर देते हैं एक बार हम फिर से, तो तीन सौ अंठावन पोस्ट है, जिसके अंदर नाविक डीवी के अंदर जो है वो आपको पचास पोस्ट देखने को मिलेगा, Yantrik के अंदर अड़तालीस और दो सौ साठ पोस्ट, ठीक है। बहुत सारे कमेंट्स यहाँ पर आ रहे थे कि, कि तीनों अगर फॉर्म भरना चाहते हैं तो तीनों का अलग अलग फ़ी देना पड़ेगा, ये कन्फ्यूज़न है मेरे दोस्तों, ठीक है। तो ये भी मैं आपको दूर करूंगा। और साथ में यहाँ पर जो है कैटेगरीज वाइज अगर आप देखना चाहते हैं तो एक बार स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में जाकर आप खुद से चेक कर सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर जो है अपडेट के बारे में, क्या अपडेट इसके अंदर आई है। सबसे पहले हम आपको बता दें अपडेट जो है ये कि एडमिट कार्ड से रिलेटेड। एडमिट कार्ड जो है सारे बंदे का आएगा, क्योंकि यहाँ पर जो है फ़ी ले रहा है और ये पहली बार हो रहा है कि एडमिट कार्ड सारे बंदों का कोस्ट गार्ड यहाँ पर प्रोवाइड कर रही है। साथ साथ में यहाँ पर जो है क्यों एडमिट कार्ड प्रोवाइड कर रही है, क्योंकि उनको भी पता है यहाँ पर जो है पॉपुलेशन के आधार पर, ठीक है। क्योंकि उनको भी पता है कि अब जो है कट ऑफ के माध्यम से हम नहीं ले सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर सारा जो है एग्ज़ाम है ऑनलाइन कर दिया गया है, ठीक है, और सारा एडवांस में जा रही है, ठीक है। जिनको कम नंबर है वो भी यहाँ पर एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे, जिनका ज़्यादा है वो भी करेंगे, जो मीडियम है वो भी करेंगे। तो वो आप जान चुकी है, इसीलिए उन्होंने सारा का एडमिट कार्ड जो रिलीज़ करने का निर्णय लिया है, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पर बात बात करते हैं यहाँ पर जो है फ़ी को लेकर कि अगर हम तीन पोस्ट भरना चाहते हैं तो यहाँ पर तीन पोस्ट के लिए आपको ढाई ढाई सौ यानी कि सात सौ पचास रुपया जो है लग सकते हैं, ठीक है।
यानी कि सात सौ के अप्रॉक्स लग सकते हैं। साथ साथ में यहाँ पर बता दें आपको, यहाँ पर जो है फ़ी जो है अभी तक कुछ पता नहीं चला है। जैसे ही अप्लाई होती है आज पाँच जनवरी 2021 से, तो बता देंगे आपको कि क्या फ़ीस लग रही है। मुझे लग रहा है जहाँ तक कि फ़ीस जो रहेगी वो तीनों की एक ही फ़ीस यहाँ पर रहने वाली है, क्योंकि तीनों का ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, ठीक है। और शायद देखते हैं अगर नेवी की तरफ यहाँ पर हुई, जैसे एमआर के अंदर अलग, यहाँ पर एसएसआर के एसएसआर डबल ए के जैसा जो है यहाँ पर एक साथ होगा, तो उस तरह भी यहाँ पर हो सकता है। जैसे मान के चलिए कि नेवी के अंदर जो एमआर के होते थे, यहाँ पर जो है डीबी के हो जाएंगे, ठीक है। और एसएसआर डबल ए के अंदर जो है होते थे तो डबल ए और एसएसआर के अंदर दो ये Yantrik और Gd के हो सकती है, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर कर सकते हैं। दोनों का एक साथ फ़ी आपको लिया जा लिया जा सकता है और या डीवी के जो है एक साथ लिया जा सकता है। तो तब फिर भी यहाँ पर जो फीस जो ज़्यादा देखने को पड़ रहा है, उसके साथ साथ यहाँ पर बात करते हैं कि फ़ी को लेकर बहुत ज़्यादा कमेंट्स आए थे। और साथ में यहाँ पर एज लिमिट आप देख सकते हैं खुद से अठारह से बाईस साल है, जो भी भरना चाहते हैं तो वो आज से ही भर जाएगा। क्योंकि पिछली बार जब कोस्ट गार्ड की हुई थी तो यहाँ पर जो है फर्स्ट दो दिन यहाँ पर अप्लाई हुई थी, उसके साथ साथ दो दिन के बाद यहाँ पर जो है साइट स्लो हो जाती है। और इसके रिगार्डिंग यहाँ पर जो है साइट स्लो होने के कारण जो कि बाद में जो भी बच्चे भरना चाहते हैं वो नहीं भर सकते हैं, ठीक है। तो बस वीडियो के अंदर बस यही थी, और कोई भी जानकारी लेनी है तो नीचे कमेंट करना।